लोगे इस मैं खशीरो आपका स्वागित करती हूँ आप बार बारने गॉस्व में कैप्टन शिफ ठाकरे की ये बात सुनके सुंगुल फैंस डेफिनेटली होने वाले हैं खुश चलिए आप लोगों को बताती हूँ बिग बास सोला के खर से जुड़ी हुई ये लेटे सब देट चानल को ज़रू सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकिन को तबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए शेर काफी अच्छा है और नेचर वाइस काफिसता अच्छा लग रहा है अब तक इसी दुरान ही शीव ठाकरे की तारिफ इवन सुभूल के पिताजी भी करके गए और वो पहले भी बिग बॉस कर चुकी है मराथी और उसके विजेता भी रह चुकी है तो इनको खूबी से पता होगा क्या खिलकार कहां कहां क्या क्या चीजे हूनी है क्या सब चीजे कर सकते हैं इसी दुरान ही आप लोगों को बताया था कि शीव ठाकरे जो है वो कैप्टन बन चुके हैं डॉमिनो उसका टास जो है घर के अंदर हुआ था काफिजा धमासान लडाई हुई थी जिसकी जानकारी हमने प्रोमो में आने से पहली आप तक पहुंचा दी थी इसी दुरान ही शीव ने कैप्टन बनते ही बहुत ही बड़ा एक फैसला लिया जहांपर कैप्टन सी जब चल रही थी उद्धरान ही शालिन और सुम्बूल की कहीं ने कहीं बहस हुई जिसकी कारण जो है उसके बाद वो काफिजा रोई रोने के बाद उनकी काफिजा तबियत खराब और फिर उसके बाद जो है शिव ठाकरे ने आज भी यही बात सुम्भूल को बोला कि तुझे आज भी कोई काम करने की जरूरत नहीं है जित्ता होता अगर करना है तो कर ले नहीं तो तू रेस्ट ले तो सुम्भूल के फैंस हुए हैं कैप्टन शिव ठाकरे से इंप्रैस बताईए जरूर इसी के साथ मैं लेती हूँ जाज़त नमस्कार